अब आपका सक्सेसफुली यहाँ पर Bank Of Baroda में Internet Banking Registration हो चुका है। अब होने के बाद अगर आपको लॉगिन करना है, आपको सब कुछ देखना है, अपने अकाउंट के बारे में जानना है, इसके बाद गो टू लॉगिन पेज पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Bank Of Baroda का Internet Banking Registration करना सीखेंगे। Internet Banking क्यों जरूरी है, कैसे यूज करना होगा, क्या जरूरत पड़ेगी इसकी, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी आगे शेयर कर देता हूं। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे, एक हमने वीडियो बनाया था जिसमें हमने बताया था कि Bank Of Baroda में Zero Balance Saving Account कौन सा होता है और उसके अलावा उसमें कौन-कौन सी फैसिलिटी मिलती है, क्या-क्या फीचर्स होते हैं, कौन-कौन से हिडन चार्जेस होते हैं और ट्रांजैक्शन वगैरह से लेकर के पूरी कंप्लीट जानकारी दी थी। इसके जस्ट बाद हमने एक दूसरी वीडियो बनाई थी। दूसरी वीडियो हमने ये जानकारी पूरी दी आपको कि Bank Of Baroda में Zero Balance Saving Account आप कैसे ओपन कर सकते हो, हमने पूरा प्रैक्टिकली करके दिखाया था। इवन हमने अपने फैमिली मेंबर का अकाउंट ओपन भी किया था। उसी वीडियो में हमने केवाईसी के बारे में पूरी जानकारी दी थी। केवाईसी हमने अपनी खुद की करके भी आपको दिखाई हुई थी। दोस्तों ये दोनों होने के बाद, यानी कि हमने जब पूरी जानकारी ले ली और बैंक अकाउंट ओपन कर लिया केवाईसी करने के बाद, अब क्या हुआ उसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं। जैसे दोस्तों हमारी केवाईसी हुई, केवाईसी होने के बाद 24 घंटे के बाद हमारे पास एक मैसेज आया हुआ था। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर मैसेज दिखा देना चाहूँगा। आप मैसेज देख लीजिए। मैसेज में लिखा हुआ आ रहा है कि आपका Bank Of Baroda में अकाउंट ओपन हो चुका है। यहाँ पे अकाउंट नंबर भी दिया गया है। जस्ट इसके बाद दोस्तों देखेंगे कि हमारे पास मेल भी आया हुआ है। मेल में हमें बताया गया है कि आपका Bank Of Baroda का Zero Balance Saving Account open हो चुका है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँ, यहाँ पर एक पीडीएफ भी शेयर किया गया है। पीडीएफ में क्या है मैं आपको वो भी बताता हूं और आपको ये भी बताऊंगा कि यहाँ पे इसके अलावा हमें और क्या सुविधाएं दी गई है अभी के लिए। दोस्तों जो पीडीएफ सेंड किया गया, मैं पीडीएफ में आपको दिखा देना चाहूंगा, जो कि सबसे ज़्यादा जरूरी होने वाला है कि जैसा कि इसमें बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया गया है कि आप यहाँ पे फ्री में IMPS, NFT, RTGS transaction कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया कि नो मिनिमम बैलेंस चार्जेस, मतलब कोई बैलेंस मिनिमम मेंटेन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यानी कह सकते हैं आपके Zero Balance Saving Account है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा जरूरी यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर हमें बताया गया है जैसे कि कस्टमर आईडी नंबर हमारे पास सेंड किया गया है, अकाउंट नंबर सेंड किया गया है, अकाउंट होल्डर का जो नाम है वो नाम सेंड किया गया है, आईएफएससी कोड सेंड किया गया, ब्रांच सेंड किया गया है और जो कंप्लीट एड्रेस है हमारा वो भी यहाँ पर सेंड किया गया है। यानी कि एक हमारा डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन हो चुका है। पूरी पूरी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर सारा कुछ ठीक रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो आप यहाँ पर देख सकेंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि यहाँ पर एक मेल और भी आया हुआ है। इस मेल में हमें एक यूजर आईडी और एक पासवर्ड दिया गया ताकि हम Internet Banking को यूज कर पाएं। तो दोस्तों एक बात आप ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर Internet Banking की जरूरत क्यों पड़ेगी मैं आपको जरूर बताना चाहूंगा। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा जो आपने यहाँ पर बैंक अकाउंट को ओपन किया इसको मैनेज भी तो करना होगा, जहां पर अपने बैंक अकाउंट के बैलेंस को चेक कर पाएंगे, पासबुक देख पाएंगे, ट्रांजेक्शन देख पाएंगे, किसी को एनईएफटी, सब कुछ कर पाएंगे। इसको करने के लिए आपके पास एक एप्लीकेशन होता है जो कि होता है BOB World एप्लीकेशन, जहां से अपने आपको बैंक अकाउंट को आपने ओपन किया हुआ था, वहीं पर इसको आप लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन लॉगिन करने के लिए भी दो तरीके होते हैं। अगर आपके पास वो तरीके हैं तो आपको इस वीडियो को भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, नहीं आपको Internet Banking की जरूरत पड़ेगी। पहला तरीका ये होता है कि आपके पास बैंक अकाउंट नंबर होना चाहिए, जो कि हमारे पास भी है। लेकिन दूसरा ये होता है कि उसमें आपके पास डेबिट कार्ड होना चाहिए। दोनों चीजें हैं तो आप BOB World एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उसके लिए Internet Banking की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जैसा कभी हमने बैंक अकाउंट को यहाँ पर ओपन किया हुआ, अभी तक हमें कोई भी डेबिट कार्ड यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करवाया गया है। तो हम इसको अब कैसे यूज करेंगे? तो अब हमें यहाँ पर हमसे बोला जाएगा कि एक्टिवेशन की डालिए। एक्टिवेशन की, एक्टिवेशन की आपको जब भी मिल सकता है जब आप अपना Internet Banking Registration करेंगे और BOB World एप्लीकेशन को Internet Banking के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करेंगे, तब आपको एक एक्टिवेशन की मिलेगा। एक्टिवेशन की डालेंगे, आप BOB World एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आप वहां पर जाके फिजिकल डेबिट कार्ड और यहाँ पर तक कि आपको यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड को भी अप्लाई कर पाएंगे। तो अब आप पूरी कहानी समझ गए होंगे कि क्यों, क्या, किस लिए, कैसे जरूरत है। हो सकता है शायद वीडियो लंबी हो, लेकिन पूरी जानकारी आपको पता चल चुकी होगी। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे। हमारे पास यूजर आईडी और पासवर्ड मिल चुका है, रजिस्ट्रेशन करने का पूरा जानकारी मैं आपको यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है जो कि BOB World Internet Banking के लिए होगा। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ आने के बाद सबसे पहले आपको यूजर आईडी डालना होता है। यूजर आईडी आप वही डालेंगे जो आपको बैंक की तरफ से ईमेल द्वारा भेजा गया है। तो हम अपने यहाँ पे यूजर आईडी को डाल लेते हैं, आप भी अपने यूजर आईडी को डाल लीजिएगा और सिंपल से आपको लॉगिन पे कर देना है क्लिक। इसके बाद आपसे कहा जाता है कि सेट रीसेट पासवर्ड। इसको करने के लिए आपके दो बार दो ऑप्शन होते हैं। एक होता है आपके पास अगर डेबिट कार्ड है तो आप डेबिट कार्ड से कर लीजिए। जैसा कि हमारे पास कोई डेबिट कार्ड नहीं है तो यहाँ पर हम मोबाइल और यहाँ पर ईमेल आईडी के ओटीपी के माध्यम से करेंगे, इसलिए हम पहला वाला सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका यूजर आईडी दिखा दिया था। इसके बाद आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आप उसको यहाँ पर इंटर करेंगे। इंटर करते समय बहुत ही जरूरी बात है जो ध्यान रखेंगे, नाइन वन नाइन वन जरूर लगाएंगे। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर दस अंकों का डालेंगे। इसके जस्ट बाद आपको कंटिन्यू पे कर देना है क्लिक। इसके बाद दोस्तों आपके ईमेल आईडी पर और आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा। दोनों ओटीपी मतलब मोबाइल वाला ओटीपी भी आपको डालना पड़ेगा और जो आपके ईमेल आईडी ओटीपी है उसको भी आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। डालने के जस्ट बाद आपको कंटिन्यू पे कर देना है क्लिक। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपसे पूछा जाता है कि आप इसमें से क्या रीसेट करना चाहते हैं, मतलब sign in password, transaction password दोनों को करना चाहते हैं या सिर्फ आप इसमें से एक को करना चाहते हैं। तो आप इस दो इस पर टिक कर सकते हैं जिसपे लिखा हुआ है reset sign in and transaction password. Simple से आपको इस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपसे बोला जाता है कि enter new sign in password, जो नया साइन इन पासवर्ड है आप उसको पहले इंटर करेंगे, ध्यान से समझ लीजिएगा। फिर दोबारा इसके बाद उसी को रिपीट दोबारा डालेंगे। इसके बाद जो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है इंटर न्यू ट्रांजैक्शन पासवर्ड, इसके लिए फिर ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालेंगे। ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपका अलग होगा, साइन इन पासवर्ड आपका अलग होगा, दोनों एक जैसा आप नहीं डाल सकते, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आपको फिर दोबारा से ट्रांजैक्शन पासवर्ड इंटर करना होगा, यानी कि दो बार आपको यहाँ पे साइन इन पासवर्ड इंटर करना पड़ेगा, दो बार आपको ट्रांजैक्शन पासवर्ड इंटर करना पड़ेगा। दोनों मतलब जो आप इसका पासवर्ड अलग बना रहे हैं ये अलग होगा, ये पासवर्ड अलग, ऐसा नहीं होगा सेम इसको भी डाल दिया ट्रांजैक्शन वाला और साइन इन वाला, दोनों सेम नहीं डाल सकते हो। और जो भी बनाएंगे आप यूनिक से बनाएंगे। फिर भी मैं आपको टेम्परेरी यहाँ पे शो कर देता हूँ, शायद आप कुछ इस तरीके बनाए ताकि वो यूनिक से रहे और यहाँ पे एक्सेप्ट कर लिया जाए। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों आपको सबमिट पे क्लिक कर देना। सबमिट पे क्लिक करते ही आप देखेंगे यहाँ पे लिखा होगा this password has been successfully change, मतलब आपका पासवर्ड सक्सेसफुली यहाँ पे चेंज हो चुका है। अब आप जब लॉगिन करेंगे जो आपने नया पासवर्ड बनाया हो उस पासवर्ड के जरिए आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे। लेकिन अभी भी आपकी Internet Banking पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हुई है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए गो टू लॉगिन पेज लिखा हुआ है, सिंपल से आपको इस पर कर देंगे क्लिक। इसके बाद दोस्तों आपके पास जो ईमेल पे एक यूजर आईडी भेजा गया तो उस यूजर आईडी को डालेंगे और आपको अपना साइन इन पासवर्ड नया वाला डालेंगे जो जस्ट अभी आपने बनाया हुआ है। जो कैप्चर दिया गया उस कैप्चर को फिलअप करेंगे और सिंपल से आपको लॉगिन पे कर देना है क्लिक। जैसे दोस्तों लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो अब आपके सामने यहाँ पर एक इंटरफेस खुलता है जहां पर आपसे यहाँ पे 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे सिक्योरिटी रीजन की वजह से मान लीजिए कभी आपको दोबारा से अपने पासवर्ड को रीसेट वगैरह कुछ भी करना है तो आपके लिए यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे 15 क्वेश्चन दिखाए गए हैं। 15 क्वेश्चन में से सिर्फ आप 5 क्वेश्चन के आंसर आप यहाँ पे फीड कर सकते हैं, ताकि आप कभी भी कोई पासवर्ड रीसेट वगैरह कर रहे हो अगर वो क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसका आंसर डाल के अपने पासवर्ड को रीसेट कर सकें सिक्योरिटी रीजन की वजह से। तो आपको 15 क्वेश्चन में जो भी क्वेश्चन आपको सही लगता है उसके आगे आप उसका आंसर फिलअप कर लेंगे, या आप अपने रिमाइंड के लिए, अपने याद करने के लिए उन चीज़ों को लिख के भी रख सकते हैं और यहाँ पे पांचों को फिलअप कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखेंगे ऊपर आपको दिखाई देगा कि एक पर्सनल मैसेज, पर्सनल मैसेज में आप अपना एक लाइन का कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि आप लिख सकते हैं I am अमर या आपका जो भी नाम हो, या कुछ भी आप अपना एक पर्सनल मैसेज टाइप कर सकते हैं, ठीक है। इसके जस्ट बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और जो आपका एग्जिस्टिंग पासवर्ड है आप उसको डाल लेंगे, जो आपने नया साइन इन पासवर्ड बनाया था उसको उसको भी डाल लेंगे, और जो आपका ट्रांजेक्शन पासवर्ड है आप उसको इंटर कर लेंगे। इंटर करने के बाद सिंपल सा रजिस्टर पर करना होगा क्लिक। रजिस्टर पर जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपका सक्सेसफुली यहाँ पर Bank Of Baroda में Internet Banking Registration हो चुका है। अब होने के बाद अगर आपको लॉगिन करना है, आपको सब कुछ देखना है, अपने अकाउंट के बारे में जानना है, इसके बाद गो टू लॉगिन पेज पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद सेम आपको अपना यहाँ पे यूजर आईडी को डाल लेना, पासवर्ड डाल लेना है। और इसके बाद अब दोस्तों आप देखेंगे कि जब यहाँ पे लॉगिन होते हैं तो आपका नाम, आपका यहाँ पर बैंक अकाउंट के बारे में पूरी जानकारी, पूरी डिटेल्स आप देख पाएंगे। यहाँ पर हर एक तरीके से आप इसको मैनेज कर पाएंगे, ठीक है। तो आप अपने आपने यहाँ पर ये देख लिया कि अब अपना यहाँ पर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है। बेसिकली रजिस्ट्रेशन करने का कोई और खास मकसद नहीं था, मेन मकसद ये था कि जब तक कि आप BOB World एप्लीकेशन को यूज कर पाएं। हम नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे कि आप अपने BOB World एप्लीकेशन को कैसे मैनेज कर पाएंगे, कैसे लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन करते समय आपको इसकी जरूरत पड़ेगी, इसलिए मैंने आपको इसकी जानकारी पहले ही दे दिया। तो चलिए इंतजार करते हैं नेक्स्ट पार्ट का। नेक्स्ट पार्ट में आपको इसके बारे में नेक्स्ट पूरी जानकारी देखने को मिल जाएगी। अगर आपको जरूरत लगती है इसके पहले वाली वीडियो को आप देख लीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं एक एक करके सारी वीडियो दे दूंगा। अकाउंट ओपन करने से लेकर के मैनेज करने तक की पूरी जानकारी आपको मिलेगी स्टेप बाय स्टेप।
दोस्तों अगर आप गूगल पे जाएंगे और सर्च करेंगे Amar Gyan finance dot com, जैसे आप इसको सर्च करेंगे हमारी वेबसाइट आ जाएगी। वेबसाइट पे आपको बहुत सारी जानकारियाँ देखने को मिल जाती है, चाहे आपका लोन हुआ, चाहे क्रेडिट कार्ड के बारे में हुआ, चाहे आपको बैंक अकाउंट ओपन करने के बारे में पूरी जानकारी आपको हिंदी और इंग्लिश में देखने को मिल जाती है। तो मुझे लगता है कि एक बार जाके विजिट जरूर करिएगा और एक कमेंट कर जरूर बताइएगा कि आपको हमारी ये वेबसाइट कैसी लगी। अगर आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ जरूर कमेंट कर बताइए। हो सकता है वीडियो बड़ी हो गई हो लेकिन जानकारी पूरी मिली हो, इसके लिए तो एक लाइक बनता है। चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।